Hello everyone, Mydreameducation में आप सबका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे Has Have Had ka prayog आ, कैसे करते हैं। तो चलिए video शुरू करते हैं। Has have, has have has है पास है वाले वाक्यों एवं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में करते हैं और हैड का प्रयोग पास था वाले वाक्यों एवं पास पर पास्ट परफेक्ट टेंस में करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं हैज का प्रयोग। हैज का प्रयोग सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वर्तमान काल वाले वाक्यों में पास है के अर्थ में एवं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में हेल्पिंग वर्ब के रूप में किया जाता है। हैज का यूज सिंगुलर प्रोनाउन जैसे he, she, it, that, this एवं सिंगुलर नाउन के साथ किया जाता है। सिंगुलर नाउन किसी एक व्यक्ति, वस्तु एवं स्थान का नाम होता है। तो चलिए अब इसके सिंपल सेंटेंसेस देखते हैं। जैसे उसके पास एक कुत्ता है, he has a dog. Ram खाना खा चुका है, Ram has eaten the food. Ram खाना खा चुका है, यह प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का सेंटेंस है। तो इसका फॉर्मूला होता है सब्जेक्ट प्लस हैज है प्लस वर्ब है प्लस ऑब्जेक्ट। नेक्स्ट है सीता के पास एक पुस्तक है, Sita has a book. Mohan के पास एक छाता है, मोहन हैज एन अम्ब्रेला। वह जा चुका है, he has gone. Negative sentence, negative sentence का फॉर्मूला है सब्जेक्ट प्लस हैज प्लस है नॉट या नो प्लस ऑब्जेक्ट। ये सिंपल सेंटेंस का है। राम के पास पुस्तक नहीं है, राम हैज नो बुक। श्याम ने पत्र नहीं लिखा है, Shyam has not written a letter. ये सेंटेंस भी प्रेजेंट परफेक्ट का है। सीता के पास धन नहीं है, सीता हैज नो मनी। उसके पास एक साइकिल नहीं है, he has no bicycle. Interrogative sentences जैसे क्या उसके पास एक पेन है, हैज ही आ पेन। क्या सीता के दो भाई हैं, हैज सीता टू ब्रदर्स। ये सेंटेंस गलत हो गया था, सॉरी फॉर that. Ram क्या कर चुका है, what has Ram done. Has का प्रयोग, हैज का अर्थ पास है। हैज का प्रयोग हम प्लूरल प्रोनाउन जैसे यू के साथ, दे के साथ, बी के साथ, आई के साथ, दीज के साथ, दोज के साथ एवं प्लूरल नाउन के साथ करते हैं। अब इसके सिंपल सेंटेंस देखते हैं। सिंपल सेंटेंस जैसे वे जा चुके हैं, दे हैव गॉन। हमारे पास एक घर है, वी हैव वन हाउस। तुम्हारे पास एक कार है, यू हैव आ कार। हम पत्र लिख चुके हैं, we have written a letter. हमारे दो भाई हैं, वी हैव टू ब्रदर्स। मेरे एक मेरे पास एक नई किताब है। I have a new book. अब देखते हैं इसके negative sentence. Negative sentence has का, हैव का प्रयोग भी हैज़ की ही जैसा होगा, इसका फॉर्मूला भी वैसे ही होगा। तो चलिए, जैसे मेरे पास घर नहीं है, आई हैव नो होम। तुम्हारे पास कुछ नहीं है, यू हैव नथिंग। उनके पास भोजन नहीं है, दे हैव नो फूड। हमने खाना, सॉरी, हमने खाना नहीं खाया है, we have not eaten the food. अब देखते हैं इंटरोगेटिव सेंटेंसेस। क्या उनके पास एक पेन है? Have they a pen. क्या आपके पास कुछ फल है? Have you some fruits. क्या उन्होंने खाना बना लिया है? Have they cooked the food. ये हुआ Has Have ka prayog। अब देखते हैं हैड का प्रयोग। हैड का प्रयोग, हैड का अर्थ है पास था। हैड का प्रयोग भूतकाल वाले वाक्यों में सिंगुलर एवं प्लूरल दोनों कर्ताओं में पास था के अर्थ में किया जाता है एवं पास्ट परफेक्ट टेंस में हैड का प्रयोग हेल्पिंग वर्ब के रूप में किया जाता है। सिंपल सेंटेंसेस देखते हैं इसके। जैसे उनके पास एक बिल्ली थी, दे हैड अ कैट। हमारे पास अनुभव था, वी हैड एक्सपीरियंस। उसके पास एक कार थी, ही हैड अ कार। मोहन के पास एक गाय थी, मोहन हैड अ काउ। राम और श्याम किताब पढ़ चुके हैं, Ram and Shyam had read a book. किसान खेत जोत चुका है, farmer had ploughed the field. Negative sentences, जैसे उन्होंने खाना नहीं बनाया था, they had not cooked the food. हमने कुछ नहीं कहा था, वी हैड सेड नथिंग। हमारे पास एक रुपया नहीं था, we had not one rupee. तुम्हारे पास दो गाय नहीं थी, you had not two cows. Ram के पास सोने की अंगूठी नहीं थी, Ram had no golden ring. Interrogative sentence, क्या तुम्हारे पास एक घड़ी थी? Had you a watch. क्या मोहन के पास घोड़ा था? Had Mohan a horse. क्या वे पत्र लिख चुके थे? Had they written a letter. वे कहाँ पहुँच चुके थे? Where had they reached. तो ये था हमारा Has Had Have का प्रयोग।